हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को दोस्तों Facebook Page पे आप WhatsApp button कैसे ऐड कर सकते हो इस वीडियो में बताने वाला हूँ। मतलब जो आपका दोस्तों Facebook Page है उसके ऊपर आप WhatsApp button ऐड कर सकते हो। उसके बाद उसके ऊपर क्लिक करने के बाद आप डायरेक्टली व्हाट्सएप पे मैसेज कर सकते हो। तो चलिए दोस्तों, मेरा नाम है RAJENDRA PHADTARE. अभी हम देखते हैं कि दोस्तों व्हाट्स Facebook Page पे WhatsApp button कैसे ऐड कर सकते हैं। तो दोस्तों आपको आपका जो Facebook Page है उसको आपको ओपन करना है। जिस पेज पर आपको WhatsApp button लगाना है उसको आपको ओपन करना है। लेकिन दोस्तों पहले आपको क्या करना है, जो आपका नॉर्मल व्हाट्सएप है उसको अनइंस्टॉल करना है और आपको व्हाट्सएप बिजनेस उसको इंस्टॉल करना है, आपके इंस्टॉल करना है और आपको अकाउंट ओपन करना है। मतलब जो आपको व्हाट्सएप व्हाट्सएप बिजनेस है उसको ओपन करना है। ओपन करने के बाद दोस्तों आपको क्या करना है, इधर दिख रहा है आपको Facebook Page पे आने के बाद दोस्तों आपको ऐड बटन दिख रहा है, इसके ऊपर क्लिक करना है। ये दिख रहा है ऐड बटन, इसके ऊपर आप क्लिक कर देना है। ये देखिए, ये क्लिक करने के बाद चूज़ अ बटन। तो दोस्तों इसमें से बहुत सारे आपको बटन दिए है, लेकिन ये देखिए आपको इधर सेंड ईमेल के नीचे व्हाट्सएप दिख रहा है दोस्तों, इधर व्हाट्सएप, तो इसके ऊपर दोस्तों आपको क्लिक कर देना व्हाट्सएप के ऊपर। उसके बाद दोस्तों ये देखिए आपको इधर नंबर शो हो रहा है। अगर आपने पहले बार कभी किया नहीं रहेगा तो इधर नहीं रहेगा, आपको डायरेक्टली टाइप करना रहेगा। आपका जो नंबर है उसको आपको टाइप करना है। अगर एडिट करना है तो एडिट भी आप कर सकते हो। आपको नंबर टाइप करके आगे प्रोसेस करना है। तो मैं इधर ऊपर ये देखिए ऊपर आपको क्रिएट दिख रहा है, इसके ऊपर मैं क्लिक कर देता हूँ। क्रिएट के ऊपर आपको नंबर डाल के आगे प्रोसेस करना है, क्रिएट कर देता हूँ। ये देखिए क्रिएट हो चुका है दोस्तों। लेकिन आपको इससे पहले आपको एक ओटीपी आएगा, उसके आपके जो व्हाट्सएप बिजनेस है उसके ऊपर आपको एक ओटीपी आएगा। वो ओटीपी डालने के बाद ही आपका WhatsApp button ऐड होगा होगा क्योंकि अभी इधर मैं मैंने पहले बार ऐड किया था, उसके बाद मैंने रिमूव किया था, इसके वजह से वो अभी ओटीपी नहीं है तो डायरेक्टली वो प्रोसेस हो, हो गया है। तो अभी दोस्तों ये देखिए इधर आपको ऐड बटन दिख रहा था, इसके वजह से आपको व्हाट्सएप मैसेज करके आए। तो इधर आप व्यू के ऊपर क्लिक करके ये देखिए WhatsApp button आ, आ गया है दोस्तों। इधर दिख रहा है आपको WhatsApp button आ चुका है। तो दोस्तों आपको सिर्फ नंबर डालना है, उसके बाद आपको जो एक ओटीपी आएगा, ओटीपी डालने के बाद आप आगे प्रोसेस करेंगे तो आपके मोबाइल पे, आपके Facebook Page पे व्हाट्सएप का बटन ऐड हो, हो जाएगा। इसके बाद इसके ऊपर क्लिक करने के बाद डायरेक्टली व्हाट्सएप पे आप मैसेज आसानी से कर सकते हैं। मतलब जो भी आपको मैसेज करना चाहते हैं वो डायरेक्टली मैसेज कर सकते हैं। तो दोस्तों आज तो दोस्तों इसी तरह से दोस्तों आप भी आपके Facebook Page पे WhatsApp button या दूसरा आपको कोई बटन ऐड करना है तो आप आसानी से कर सकते हैं। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना है। अगर हमारा ये वीडियो दोस्तों आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना और चैनल को दोस्तों Subscribe करना मत भूलना, क्योंकि ऐसे वीडियो मैं आपके लिए लाता रहता हूँ। Thank you so much दोस्तों, जय हिंद।